यूपी के रामपूर में इंतराश्टी शराब कंपनी जो करोडों का मुनाफ़ा कमाती है वो लगातार जान बूझकर ऐसी गलती कर रही है जो एक साथ लाखों लोगों पर भारी पड़ रही है परियावरन और किसानों की खेती को नुकसान हो रहा है साथ ही लोगों को भयंक कंपनी रामपूर डिसलारी लोगों को दे रही है पल पल मोत और संक्रामक रोग जिससे सैक्ड़ों लोगों की गंभीर बिमारियों के चलते मोत हो चुकी है आपको बता दे कि रामपूर शहर के बीचों बीच घनी आबादी में बनी अंतराश्टे स्थर की नामि गिरामी शराफ फैक्टरी रेडिको खेतान रामपूर डिसलारी से जिसके मालिक ललित खेतान और उनका बेटा अभिशे खेतान है जो दिली से बैट कर रामपूर में बनने वाली शराब को विदेशों में बेच कर हर रोज करोणों रुपए का मुनाफा कमाकर रामपूर की जंता को पल पल मोद दे रही हैं किसानों की जमीन को बंचर कर रही हैं फैक्टरी के आसपास जितने मोहले और गाम हैं वहां के लोग कंभीर बिमारियों से ग्रस्थ हैं जिसे टीबी कैंसर चर्म रोग दिव्यांगता और शारिक कमजूरी पी लिया जैसी अनियकों बिमारिया लोग लेकर पल पल मर रही हैं रेडिकों खेतान रामपूर डिसलारी के मुताबिक फैक्टरी से निकलने वाला यह जहरीला पानी उनके बनाए गए एक बड़े डेम में जाकर एकत्र होता है उसके बाद उसे मशीनों के जरिये साफ किया जाता है और बाकी गंदगी का खाद बना पर चालू नहीं है उसमें लगी मशीने जंग खाई पड़ी है नाम के लिए डेम हैं फैक्टरी का पानी रात के अंधिरे में छोड़ा जाता है जो आसपास के महलों से गुजर कर नाले के रास्ती करीब 30 किलोमेटर की दूरी तक सैकड़ो गाम से होते हुए यह पानी गु तो भारे जानी नुकसान हो सकता है जिसके जिम्मेदार रामपूर की यह नामी गिरामी शराफ फैक्टरी होगी रामपूर यूपी से समधा आता रवी सैनी की रिपॉर्ट प्रदूशन पर लारी है जिससे फसलो को काफी नुकसान हो रहा है तेकि कई सारे आतिकारी है उनके संग्यान में भी उनको देविदी आ गया उसका परिक्षन भी किया जा रहा है जहां जैसे रिपूर्ट मिलती है उसमें उससे साफ से कारवाई करेंगे कुछ मामले एंग सब्सक्राइब करेंगे जैसा भी निर्देश होगा चाहे किसी रिपोर्ट आएगी हमारे अधिकारियों की वहां जाज करके उसके अनुसार हम सब को कारे करने के लिए बात करेंगे किसानों खेतों में इंका जहरीला पानी जा रहा है उससे किस तरीके से बंजर हो रही है उससे जमीन तो बरवाद हो रही है फसले बरवाद हो रही है लेकिन जो किसान जमीन बोने वाला है वो किसानी पिरवारी तो रहे है मौत के कगार पर उसे पीमानी वह बंद नी रहा उसमें भी ऐसी प्रिलाइंट चला रहा है जैरीली गेस बनाई जा रही है उसमें और बो प्रिलाइंट बंद नहीं पड़ा है वह मतलब यह दो नंबर के जितने बाग हैं शेत हैं कलियान है सब की अरियाली को नश्ट कर दिया सारी फजलों को बरबाद कर दो लाता है गंदन बीमार पढ़ जाते हैं यही पानी पीपिक है और क्या किया है कि कैसे पानी आता है पीला पानी आता है सराप का पानी यही नाले का पानी आता है नलों में यह पानी पीते हैं पीमार पढ़ जाते हैं पीला पानी आता है सब पूरे गाउं में घर घर यही पीला पानी आता ह पुरे गाउ में पिरदाने बड़ा सरकारी नल लगाया है, और क्या कहा है, सरकार बड़े नल लगवा दें, तो हमारे बच्चे कम भी मारों है, सरकार नल नहीं लगवा सकते हमारे, इतना फिक भला नहीं कर सकते हैं, इतना हमारे लिए हमारे सरकार हो साथ, हमारे लिए कुछ पूरे गाउं में यही हल है नलों में सबके ही पईला पानी आ रहे हैं लेने के बाद ऑक्सिजन देते थे लंबा प्रोसेस है आवादी जादा है लोग संसाधन कम है खाने में हमने जवर जिश्ती होगा अनुसित पानी से तो देखिए बहुत सारी बिमारी होती है दूसित पानी से मलेडिया होगा दूसित पानी से डैंगू होगा क्योंकि मच्छर तो बहीं बन पेगा बहीं होगा दूसित पानी से टाइफाइड होगा दूसित पानी से नहाएंगे तो आपको चर्मर होगा दूसित पानी अगर आप पिएंगे तो आपको उल्टी दश्त होंगे दूसित पानी अगर आप पिएंगे तो यह दूसित बायू और दूसित पानी यह तो सारी बिमारियो इससे बचाओ के से हो सकता है बचाओ तो इसी तरीके से होता है पहले लोग इतने साइंटिपिक नहीं थे आज कल तो आरो आ रहा है है पानी को सुद्ध करना आ रहा है और अगर आपके पास कोई भी चीज नहीं है तो पानी को अबालिये जो गंदगी है नीचे बैठ अजीद पूर अच्छा क्या परिशानी आपको क्या परिशानी यह है कि वाइदा कर लेते हैं कि पैसे दंगे हर जाना दंगे तो वादा वह इसमें पानी भर गया ता और आलुसप खराव हो गते इदा से प्लाइन पसाया फिर यह जूट बोल ले ते कि इदा से नहीं आग तो कोई का रवाई नहीं है ना ना तो नहीं पहले प्रिशासन नहीं डाम जो बना था वो तोड़ दिया था इन्हों नहीं है तो नीचा कर दिया थोड़ा मिस्तकार व अच्छा क्या दिक्कत है आपको आप संस कम लागा भी सही नहीं कम लागा आ जो पानी होता है वो जहरीला होता है अज़ाइने तो कुंसी फेक्ट्री यह जिसका पानी यहां पर आता है शराब फेक्ट्री क्या नाम है फेक्ट्री का अच्छा तो आपने कुछ कर रवाई करीती कोई ग्यापन वगएरे इसके लोग आते हैं उन्होंने पैसे लीए घर में बैट गया अराम से महीना बांद लेते हैं पुलिस परिशादने कोई कारवाई करी है इसके खिलाब। इसके खिलाब। इस परिशानी की वज़े से सबको इंफेक्शन फेल लिया है किसी को फेपड़ों की टीवी है किसी को सास यह किसी को दमा है तो आपने इस चीज की चिकायत की पिर्शासन थे प्रसासल साहब पिछले साल मतलब ये कम से कम D.A.M kolettar जने कौन को ना है उसके बाद वहाई बात दब गई दरना दिया पूर्दिशन करा उसके बाद नल लगवा दिये वाले ने बात खतम हो गई उसके बाद पचासों नल आज भी ऐसे हैं कि जो घरों में मतलब पानी लोगों को पीना पड़ी है तो आप दो महीने के लिए सार कोई भी लोया का समान खड़ा करने घर के अंदर लोया खड़े खड़े करके गल के जमीन पर गिर जाता है तो आप क्या चाहते हैं हम यह चाहते हैं कि कोई ना कोई राष्टा हमारे लिए ऐसा निकले कि जिससे हम लोगों की सेयात और मतलब भीमारियों सब चुटकारा पाले तो आप जाएंगे डियम साब के पास इस चीज की आ पानी कहां से आता है डाम का पानी आ रहा है तो आप से निये कई साल सा है लेकिन कोई आश पाशन कोई आश पाशन दिया गए डियम साब की तरफ बहुत आया बहुत आनके चले गाए कोई ख़बर नहीं है यहां तो कि अच्छा क्या हुआ था यह बताईए कुछ ना हुआ था यही पानी पीते थे यही पानी पीना था ठंडा हो गरण हो नल कई अप्धूल-hameem अच्छा आप कबसे रहते हैं अपर यह पर हम आए हैं आखों के भी रोशन जारे है इसके oh अच्छा तो क्या बात है बताईए पूरी बात पानी यह नी पीते बलकर जो टंकी का नल आता पाइप लैन एक घंटे के नहीं है उसे परतने के नहीं है खाना बनाने के नहीं पीते हैं वो इस्तिमाल करते हैं पागी कपड़ पर दोना या कोई चीव भी है तो हम इसी पानी से क्या दिक्कत है आपको पानी का हमारा plastic of two hours को स्टीनिकी पिरिशाषस हैं किस से करें शिकाइव कौन सुनने वाला है हमारी क«वई लैंगा सुनाल की लिक्ते हैं उसक्ते लिग नम आपका कहां पर रहती हैं डाम के पास में अच्छत तो इस से डाम्ज आपको क्या दिक्क तक लेनी सकते जो आता है वो पैसे लेता चल देता है पुटलिय बना लेता है और सांस हमें नहीं आ रही है किस वज़ा से नहीं आ रही है आपको इस ते ऑख्षीजन से नहीं आ रही है जो रात को पानी छोड़ते हैं बराबर चूट रहे हैं पानी अच्छा कितने पहे तक बिमारी सब पूरी बश्ती को भी मारी है मुझे नई नहीं है बिमारी पूरी बश्ती बिमार है चैटने बीमारी हो रही है तो आजीटपूर को नोड़ भरता है चला नहीं कुछ बंद नी हुआ है। आपने प्रशाशन में दिये शिकाया था। दिये नहीं थी, धन्ने हुए यहां पर। नलो के पानी पी के देखो हमारे किती बद्बू आ रही यह नलो के पानी में। आपने पानी के लिए बेल इकन को क्लिक करें हमारे चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें। घंडे वाल। J.B.D. Banquets लाए है, incredible marriage palace Rajgarana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World-class catering, centrally air condition, lush green lawns, state-of-the-art lightning. A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgarana and Jyoti Garden, a J.B.D. Banquets enterprise.